नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे नेपाल और भारत के हाल के संबंधों पर। हाल ही में भारत के रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने kailash mansarovar जाने के लिए उत्तराखंड के धारचूला से lipulekh तक एक सड़क मार्ग का उद्घाटन किया है। तिब्बत में स्थित kailash mansarovar तक पहुंचने के तीन रास्ते हैं। पहला सिक्किम के नाथुला होकर, दूसरा काठमांडू से और तीसरा यह मार्ग जिसका हाल ही में उद्घाटन किया गया है। उद्घाटन को लेकर नेपाल ने अपनी नाराजगी जताते हुए नेपाल में भारत के राजदूत को तलब किया। नेपाल का मानना है कि भारत ने नेपाल की सीमा के भीतर निर्माण कार्य किया है। नेपाल कहता है कि भारत ने सीमा संबंधी आपसी मुद्दों संबंधी समझौते का पालन नहीं किया है, जो 2014 में लागू हुआ था। जबकि भारत के विदेश मंत्रालय का कहना है कि यह लिंक रोड पूरी तरह से भारत का हिस्सा है। विवाद lipulekh पास को लेकर है। lipulekh समुद्र तल से 17,600 फीट की ऊंचाई पर स्थित एक दर्रा है जो भारत, चीन और नेपाल के ट्राई जंक्शन पर स्थित है। इस दर्रे के दक्षिणी क्षेत्र जिसे kalapani कहा जाता है उसे नेपाल अपना क्षेत्र मानता है और उसी को लेकर नेपाल का भारत से विरोध रहा है। kalapani उन्नीस सौ बासठ से भारत के नियंत्रण में है और पिथौरागढ़ जिले में स्थित है। ब्रिटिश सर्वेयरों द्वारा सुगाली की संधि 1816 में भारत और ब्रिटिश ब्रिटिश भारत और नेपाल के बीच की गई थी, जिसमें काली नदी को नेपाल की पश्चिमी सीमा माना गया, लेकिन अलग अलग नक्शों में ये काली नदी के स्रोतों को अलग अलग बताया गया। यही कारण है कि विवाद को इसने पैदा किया। इस रोड के बनने से भारत में kailash mansarovar पहुंचना बहुत आसान हो जाएगा और समय भी बहुत कम लगेगा। साथ ही अब पैदल भी लगभग पाँच किलोमीटर ही चलना पड़ेगा। जहाँ तक बात करें इसके महत्व की, तो यह रोड सामरिक दृष्टि से भी बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि चीन तक भारत की पहुंच बहुत आसान हो जाएगी।